हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं your new direction YouTube channel. TGT PGT 2021 शिक्षक भर्ती में तदर्थ शिक्षकों की कितनी संख्या है, इसकी आधिकारिक घोषणा हो चुकी है। तदर्थ शिक्षकों को लेकर सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी खबर आई है, जो कि आप सभी चयनित साथियों के लिए बहुत ही आवश्यक है जानना। तो इस वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट के लिए। यह आदेश चयन बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है समस्त जिला डीआईओएस को। समस्त जिला डीआईओएस को आप नाम देख सकते हैं और ये आदेश आज की तारीख में 14 नवंबर 2021 को जारी किया गया, जहां पर विषय है माननीय उच्चतम न्यायालय में योजित जो संख्या है रिट संख्या संजय सिंह की और उत्तर प्रदेश सरकार की अवमानिका याचिका यहाँ पर दाखिल की गई थी, जिस पर जो आदेश है वो यहाँ पर जारी हुआ है। और इसकी जो अंतिम सुनवाई थी वो 9 नवंबर, ये देखिए 9 नवंबर 2021 को हुई थी, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश किया और उसी आदेश के क्रम में इस आदेश को चयन बोर्ड के माध्यम से जारी किया गया। इस आदेश में आप नीचे की तरफ देखेंगे कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो चीज़ें कही गई वो यहाँ पर मेंशन किया गया है। मामला साथियों ये है कि जिस प्रकार से प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शिक्षा मित्रों को सुप्रीम कोर्ट ने ही वेटेज देने की बात कही थी और उसी तरह जितनी भी भर्तियां हो रही हैं वेटेज दिया गया। इसी तरह TGT PGT शिक्षक भर्ती में तदर्थ शिक्षकों को भी वेटेज देने की बात कही गई थी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, लेकिन चयन बोर्ड ने अधिकतर तदर्थ शिक्षकों को वेटेज नहीं दिया, जिस कारण से तदर्थ शिक्षक सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे और उसी से संबंधित इस आदेश को पारित किया गया। सुप्रीम कोर्ट में तदर्थ शिक्षकों का कहना था कि जितने भी तदर्थ शिक्षकों ने आवेदन किया उन्हें वेटेज नहीं दिया गया। इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि कितने तदर्थ सहायक हैं, कितने अन्य शिक्षक हैं और कितनों को वेटेज दिया गया, कितनों को नहीं। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने निदेशालय को यहाँ पर अवगत कराया और कहा और बताया कि 12 नवंबर को इस आदेश को जारी करते हुए कहा कि केवल यहाँ पर देखिए केवल 126, ये निदेशालय की तरफ से यहाँ पर जांच मांगी गई है चयन बोर्ड से, क्योंकि जब चयन बोर्ड ने सूचना दी तो ये जांच मांगी गई है निदेशालय की तरफ से, जहां पर कहा गया 12 नवंबर को कि 126 तदर्थ शिक्षकों को यहाँ पर केवल वेटेज दिया गया। जी हाँ, केवल 126 शिक्षकों को। यहाँ पर बताया गया कि सेवा में डेढ़ मतलब एक दशमलव पाँच अंक और अधिकतम 30 अंक का भारांक देने की बात यहाँ पर कही गई थी। यही सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश भी दिए थे। तो इन बिंदुओं पर ये चीज़ें पूछी गई हैं चयन बोर्ड से कि जब वेटेज देने की बात कही गई थी तो वेटेज क्यों नहीं दिया गया, आखिर में तदर्थ शिक्षक सुप्रीम कोर्ट क्यों पहुंचे। और इसी क्रम में चयन बोर्ड ने आनन फानन में समस्त डीआईओस को लेटर जारी कर दिया कि अब आप बताओ कि क्यों नहीं वेटेज हुआ। तो आप देखिए यहाँ पर कि कुल जो यहाँ पर सहायक अध्यापक थे 126 को छोड़कर 320 को यहाँ पर भारांक नहीं दिया गया। वहीं पर 9 प्रवक्ताओं को भी भारांक नहीं दिया गया। कुल मिलाकर आवेदन कितने हुए तदर्थ शिक्षकों के, तो 1446 प्रशिक्षित स्नातक के तदर्थ शिक्षक थे और 9 प्रवक्ता तदर्थ शिक्षक थे जिन्होंने आवेदन किया। उसमें से केवल 126 को ही वेटेज दिया गया, बाकी न इनका वेरिफिकेशन कराया गया वेटेज तदर्थ शिक्षकों के तौर पर और ना ही इन्हें वेटेज दिया गया। इसी क्रम में 9/11 को यहाँ पर जानकारी मांगी गई है चयन बोर्ड से कि ऐसा क्यों किया गया, इन्हें वेटेज आखिर में क्यों नहीं दिया गया, और इससे संबंधित शपथ पत्र भी यहाँ पर दाखिल करने के निर्देश दिए गए हैं, क्योंकि न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश किया है तो शपथ पत्र यहाँ पर दाखिल करना पड़ेगा। और साफ तौर पर यहाँ पर बताया गया है कि यह सूचना हर हाल में 15 नवंबर 2021 दोपहर 3 बजे तक सॉफ्ट और हार्ड कॉपी ईमेल के माध्यम से पहुंचाना सुनिश्चित करें, अन्यथा की स्थिति में सूचना एवं अभिलेख सहित 16 नवंबर 2021 को प्रातः 11 बजे ये कार्यालय कक्ष शिक्षा निदेशालय प्रयागराज से स्वयं उपस्थित होना सुनिश्चित करें। अगर आप नहीं भेज पा रहे हैं तो 16 तारीख को आप खुद पहुंचें। ये कॉपी निर्धारित प्रारूप में का और खा में भेजनी है, चयन बोर्ड सूची भेजनी तदर्थ शिक्षकों की, और चयन बोर्ड की सूची जो प्रवक्ता की है वो यहाँ पर भेजनी है कि कितनों का सत्यापन हुआ, कितनों को वेटेज दिया गया, कितनों को नहीं दिया गया, नहीं दिया गया तो क्यों नहीं दिया गया। साथ में उन तदर्थ शिक्षकों की जो लिस्ट है पूरी 1400 सबकी लिस्ट भी यहाँ पर जारी की गई है, कैटेगरी वाइज, रजिस्ट्रेशन वाइज यहाँ पर देख सकते हैं, और नाम वाइज सभी चीज़ें, नाम, फादर नेम, मेल है, फीमेल है, किस जिले में हैं, ये सभी चीज़ें, किस जिले में ज्वाइनिंग दी जा रही है, कहाँ थे, ये सभी चीज़ें यहाँ पर विस्तार से दी गई। साथ में अंतिम नाम यहाँ पर देख सकते हैं एक हज़ार चार सौ छियालीस तदर्थ शिक्षक थे जिनकी इस लिस्ट में नाम दिया गया है। वहीं पर साथियों एक लेटर भी 9/11 को जो प्रेषित किया गया था, अभी मैंने आपको आदेश में दिखाया, वहां से ये जो लेटर है यहाँ पर सूचना ये मिली थी कि ये जो रिक्त पद वो मांगे गए हैं नई शिक्षक भर्ती के लिए, नई TGT PGT के लिए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर रिक्त पदों की वही यहाँ पर जानकारी मांगी जा रही जो कि तदर्थ शिक्षकों से संबंधित है। उसी से संबंधित शिक्षा निदेशालय से समस्त जो भी मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशक हैं उनको ये आदेश किया गया था। तो कुल मिलाकर तदर्थ शिक्षकों की आपने संख्या देखी और इनसे संबंधित यहाँ पर बड़ी कार्रवाई की गई है।